हाई एवरिवान चलिए आज सिखते हैं हम नैच्रल डाई का प्रोसेस लास्ट जब मेरे प्रिविएस वीडियो जो आप लोगों के लिए अपलोड किया था उसमें मेरे आप लोगों को इंफरमेशन दी थी कितनी तरह की नैच्रल डाई होते हैं कैसे वो यूसफूल है किस त समर में जो फ्लावर आते हैं उन सब के होते हैं सो आज हम इसे बना के देखेंगे और मैं आज आप लोगों को सिखाऊंगे बना के किस तरह से यह नैच्रल डाई बनाते तो दोस्तों यह वीडियो शुरू करूं से पहले मेरी रिक्वेस्ट है लाइक किजिए शेयर काफी चीज और देखें किस सरह से औरिज है इसे मैंने क्रष किया हुआ है साथ में आप देखिए बित रूट है जिसे मैंने तेप किया हुआ है बीत रूट का टू प्रोसेजर अभी बिल्कुल एजी और नाच्रल बताओंगी दोस्तों मेरा मक्सर देखिए मैं आप लोग बहुत आसान है बहुत एजी है इसमें कोई उबालना पकाना सुखाना बिल्कुल नहीं है बिल्कुल नैच्रल है और इसे कैसे किया जाता है फ्लावर के साथ उसको पुरा कंप्लीट देखने के लिए मेरे साथ बने रहना है दोस्तो इस वीडियो के अन तक और देखे मैं सार और ओल्ड वाइट टी शिर्ट हो और यह देखे कि कॉटन हो और वाश किया हो और वो प्रेस किया हो अभी देखे है आपर मैंने टी पॉडर भी रखा है टी वैसे हम सभी को पसंदे विट हम आज टी पॉडर का यूज हम करेंगे नैच्रल डाई बनाने के लिए तो देखे तमाम मेचेरियल और इसपेशली नैच्रल फ्लावर की बात तुम्हें कहूं दोस्तों स्पीचलेस हो जाती हो जब भी मैं फ्लावर को देखती हूं कुदरत ने हमारे लिए कितनी असान चीज़ें हमारे सराउंडिंग में रखी है हमें हमेशा नैच्रल इनग्रीडियन्स क तरब जाना चाहिए जो हमारा हाल्थ बैनिफिट भी दे और हमें इसे काफ़ी अच्छे से एक्स्प्लोर करें देखे महसूस करें और गोट कभी थैंक यू उले और गुगल वालों का भी स्पेशली थैंक यू बले कि वह आप लोगों को मुझ से जोड़ा हुआ है और मु यह भी है और जितने भी फ्लावर्स में यहां पर यूज किया है नैचरल डाई बनाने में और किस चरह से मैं बनाया है वो सारे इन्फरमेशन पहले में आपको दूंगी वन बाई वन इसके बाद आपको प्रोसीजर बताऊंगी कि हमें किस बाई से इसे यूनो इसे इसके अफ्रेगनेंस एतनी ज्यादा पसंदी कि मैं मैं यह जजर तो मिझे यकीन आप लोगों को भी तुलसी का लीप बहुत पसंदी साथ ए्मेने ओरेंज लिया है इसकी भी खुश्बू मुझे बहुत बहुत पसंदी नेचरल डाय में एक इंपोर्टन बात में आप लोग वह अमेजिंग होती है साथ में अगर हम नैच्रल वे पे कुछ हर्बल्स यूनो लीप्स का यूज़ करें तो वह भी काफी खुश्बू देता है अब देखिए हापे मैंने यलो फ्लावर लिया हुआ है और इसे में कैसे फोल्ड करूंगी वन बाई वन हर एक यूनो अलग अ टेक्नीक मैंने यहां पर यूज़ किया है अलग अलग तरीके से चलिए दोस्तों सुरू करते हैं हमारा पहला मैथड तो किस तरह से मैंने फ्लावर के बाद टू रैप लिया उसके बाद अब मैंने इसमें लिफ लिया हुआ है और इसको मैं राउंड फोल्ड कर रही हूँ यह बहुत असान टेक्नीक है बहुत असान टेक्नीक है मुझे यकीन है आपनों बहुत असानी से इसे घर पे कर सकते हैं और कोई फरक ने पुटता दोस्तों कि आपकी एस ग्रूप क्या है आप कोई भी एस ग्रूप में इसे कर सकते हैं जरुत है कि आप सीखना चाहते हैं आपको नेचर से प्यार है और यकीन मानिए जब भी हम नैचरल चीजें इस्तिमाल करते हैं अपने लाइफ में तो वो हमें पॉजिटिव करता है तो देखें यहां पे मैं बहुत इजी वे पे फोल्ड कर रही हूं और सारे फोल्ड होने की बाद में इस वीडियो के अंत में बहुत सिक्रेट टेक्निक भी बताऊंगी और में यह भी बताऊंगी कि नेक्स्ट अपलोड क्या है वो भी बहुत इंट्रेस्टिंग है नैचरल डाइस रिलेचड है सो दोस्तो मेरी रिक्वेस्ट तो यही आप लोगों से कि इस वीडियो के अंतक बने रही है और मेरे किता प्यारा लग रहा है अब हम नेक्स्ट बढ़ते हैं हमारे दूसरे नैचरल डाइ प्रोसीजर की तरफ तो मैं इसे मानते हूं मैं जनली से लिफाफा कहते हूं लिफाफा की तरह मैं हमेशा फोल्ड करती हूं सम्टाइम्स बहुत ईजी होता बट इसका लुक जब हम ओ फेबरीक में ये देखे वन टू एंड कंपलीट अब इसको हम अध्रैट से रख करेंगे चलिया रख करते हैं और रख करते हैं और रख करते हम कुछ बाते भी शेयर करते हूं क्योंकि मुझे बहुत मज़ा आता आप लोगों से बात करना आप लोगों को के साथ रख सारी शेयर करना और बहुत सारी बाते अच्छा दोस्तों मेरे को आप से एक शिकायत ही कि आप कुश्चिन नी करते हैं प्लीज आप मुझसे करें आपके सवाल हों आप प्लीज मुझे इन बॉक्स में डालें आपके लिए मुझे तमाम सवालों का जवाब देना बहुत अच्छा लगेगा और मेरी रिक्वेस्ट है कि आपको जो भी नेच्रल डाइस से रिलेटेड फैशन से रिलेटेड डिजाइन से रिलेटेड कुश्चिन हो तो प्लीज आप मुझसे जरूर पूछें और दोस्तों मैसेज और यहां पर आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूं कि अगर आप फैशन डिजाइनिंग और नाइल सिखना चाहते हैं तो मेरे प्ले लिस्ट में और डी वो पूरे सेट रेडी है तो आप जाके सिख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखते हैं हम क्या नया करने वाले हैं नैच्रल डाइ में और किस तरह से हम फोल्ड करेंगे और आगे क्या है तो गईज आर यू एक्साइटेड चलिए सीखते हैं आईए तो देखें यहां में एक और लिया फैबरिक देख रहे हैं जैसे कि आप ये देखें चलिए अब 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 देखें कि किस तरह से में ये फैबरिक को फोल्ड करती हूँ आपने गवर किया होगा कि मैंने हर बार अलग अलग तरही के सिस्तेमाल किया आप देखें ये है जो फ्लावर इसे मैं इसके सारी पंखुडियां अलग करूंगी और पंखुडियां के साथ इसके थोड़ी से लिप्स भी म इसे सेंटर पे रखुँगी अभी से ही कलर इसका आने लग गया है और जब ये ड्राई होता है दोस्तों अमेजिंग और ये ड्राई होने के बाद कैसे दिखेगा सब को ये एकसाइड़ है मैं आलसो एकसाइड़ हो पर मुझे पता है कि ये कितना खुफसूरत नजर आने तो आज ही आप लोग ये ट्राई कीजिए और इसे थी डेस फोर डेस के लिए ड्राई हने के लिए छोट दीजिए और उसके बाद ओपन कीजिए और मेरे साथ जरू शेयर कीजिएगा दोस्तों की ये आपका किस तरह से लुक आया है ताकि मैं अपने वीडियो में भी आप के लगाट छोगने मी पतक सु enhanced लुट इन्टरस्टिंगा बहुत माँचन के दिन याद आते हैं हम जब खेला करते तो इसीतरा से कुछ मस्तिया किया करते ते तो आज तो हम सीख रहे हैं तो सीकते बहुत सारे बात यादा रहते हैं तो मैं आप लोग के साथ शेयर करतें किस रह से हम नेक्स्ट कंप्लीट करते हैं अपनी नैच्रल डाई का प्रोसीजर दोस्थे आप एक चीज और में शेयर करना चाहते हो आच कि हम नैच्रल डाई कर रहे हैं तो समर का सीजन इसमर में बहुत सारे फ्लावर हमारे हां खुद भी होते हैं और हमारे घर पे भी नीक और कितना बेहतरी डाई का काम करता है तो इसका फोल्ड करने का तरीका वह बिना बिलकुल अलग रखा हुआ है अब यह दिखे इस तरह से मैं इसे फोल्ड किया हुआ है अब मैं इससी रैप करूंगी वन बाइ यउन तमाम चारों तरब से اور इसका लुक कैसा यह देख लेते हैं दोस्तों आप देखिए मैंने और मुझ सारे रैप कर लिये हैं नैचरल डाई का प्रोसीजर है और इसे हम ड्राई डाई कहा जाता है वो इसलिए क्योंकि इसमें हमने वाटर का इस्तिमाल बिल्कुल भी नहीं किया है बहुत असान टेकनिक का यूज किया हुआ है नैचरल डाई प्रोसीजर में और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया इसमें उबालना सुखाना ऐसा कुछ भी सिस्टम नहीं है बस इसे हम दो तीन दिन के लिए ड्राई होने के लिए रखेंगे और उसके बाद हम ओपन करेंगे दोस्तों अब ये सुखने के बाद कैसा लुक आएगा इसका जो नेक्स्ट वीडियो जब मैं अपलोड करूँगी तो उसमें बकाइदा आप लोगों के साथ शेयर करूँगी अब यहाँ पर देखिए तुलसी लीफ भी है मेरे पास बहुत सारे और भी नैचरल फ्लावर्स हैं वो सारे किस तरह से मैंने रैप किये हुए हैं और किस तरह से इसका लुक आया है अब ये देखें तुलसी जो है ये मेरा बहुत ही फेवरेट है और इसकी जो फ्रेगनेंस है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और आप सभी को पता है जो तुलसी है वो एंसी बायोटिक का काम करती है तो दोस्तों जब भी हम तुलसी लीफ से नैचरल ड्राइ करते हैं तो क्यों ना हम नेक्ट जब भी कोई ड्राइ प्रोसीजर करें तो नैचरल के तरफ रिटन और मेरी रिक्वेस्ट है कि जब भी हम नैचरल वे यूज करते हैं दोस्तों तो उसकी पॉजिटिव एनरजी हमारे लाइफ में आती है तो आप लोग भी नैचरल ड्राइ का यू तो आप प्लीज इंतिजार किजिए बहुत जल्द एक दो दिन में मैं अपलोड करूंगी और फिर शेयर करूंगी कि ये ड्राइ होने के वाद कैसा दिखा और आप लोग भी मजे बताईए कि आप लोगों ने कैसे किया तो यहां तक बने रहने के लिए दिल से बहुत इंटिग्ज में अपनों बोट जाला होँगी और शेयर करोंगी यहां तक बने रहने के लिए दिल से बहुत बहुत शुक्रियात हैं कि सो मच और मैं जल्दी शुआ करोंगी कि यह तिमाम ड़ाई कंप्लीट होने के बाद हमारा फैब्रिक का लुक कैसे आया तो आप एब लोगों के साथ शेयर करोंगी यहां तक बने रहने के लिए दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया बी हल्दी, बी एक्टिव, बी क्रेटिव विद आर्ट इन डिजाइन्स बाइ मिराज के साथ थेंक यू सो मच गाइस, वे बलेज डे, बाबाई, टेक कियर